जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 12.2 का क्वेश्चन नंबर टेन। इसमें हमें दिया गया है एक छतरी में समान अंतर पर, ठीक है, ये एक छतरी है यहाँ पर और इसमें समान अंतर पर आठ सरिये आए हैं, ठीक है। तो छतरी के 45 सेंटीमीटर त्रिज्या, तो यहाँ पे देखिए 45 सेंटीमीटर हमारी त्रिज्या है, तो हम यहाँ पर लिख लेंगे आर बराबर 45। समतलीय वर्तुल है, छतरी के दो क्रमिक, दो क्रमिक यानी कि देखो ये दो क्रमिक हैं, ठीक है। सरिये के बीच में आने वाले जो भाग है उसका क्षेत्रफल हमें फाइंड करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर जो लघु वृत्तांश है, लघु वृत्तांश का फार्मूला लगेगा। लघु वृत्तांश का क्षेत्रफल हमें यहाँ पर लगाना होगा। इसके लिए आर है 45 और थीटा, थीटा है हमारा यहाँ पर 360 बटे आठ। देखिए कैसे, यहाँ से हम यदि किसी पॉइंट को रखते हैं तो ये पूरा आएगा, ठीक है, और वृत्त का पूरा जो होता है थीटा यानी कि एंगल वो होता है 360, लेकिन यहाँ पे आठ भाग दिए हैं, ठीक है, आठ भाग दिए हैं वर्तुल के, इसलिए हमें इसको आठ से करना पड़ेगा भाग। तो आठ से भाग करेंगे तो आंसर आएगा 45, यानी कि जो हमारा थीटा है वो भी 45 और जो आर है वो भी 45। तो यहाँ पे हम लगा देंगे सूत्र फॉर्मूला थीटा अपॉन 360 लघु वृत्तांश का क्षेत्रफल इंटू पाई आर स्क्वायर. तो थीटा है हमारा 45 degree upon 360 into pi हो जाएगा बाईस बटे सात और आर है यहाँ पर 45 गुणा 45। ओके, अब यहाँ पे आगे हम सम को सॉल्व करेंगे। यहाँ पे हम इसे काटेंगे, देखो ये पाँच से कटेगा, पाँच निम पैंतालीस और पाँच सत्ते पैं सॉरी पाँच सत्ते पैंतीस, एक मिनट, हाँ यहाँ से काटेंगे पाँच सत्ते पैंतीस और पाँच दूनी दस, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास नौ बटे बहत्तर गुणा बाईस बटे सात गुणा पैंतालीस गुणा पैंतालीस। ओके, अब इसे फिर से काटेंगे हम, नौ एकम नौ, नौ अट्ठे बहत्तर, तो यहाँ पर आ गया एक बटे आठ गुणा बाईस बटे सात गुणा फोर्टी फाइव गुणा फोर्टी फाइव। ओके, अब यहाँ पे फिर से कटेगा दो से, देखो ये दो से कटेगा और ये भी दो चौक और दो एकम दो एकम, तो यहाँ पर बच गया एक बटे चार गुणा ग्यारह बटे सात गुणा फोर्टी फाइव गुणा फोर्टी फाइव, ओके। अब यहाँ नीचे चार सत्ते अट्ठाईस और यहाँ पर हम ग्यारह से गुणा करेंगे पैंतालीस को और फिर जो आंसर आएगा उसको गुणा करेंगे पैंतालीस से। ग्यारह को करना है पैंतालीस से, फिर जो आंसर आए उसको हमें करना है फिर से पैंतालीस से, ठीक है। तो हमारा आंसर आएगा यहाँ पर two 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 seven five centimetre square. तो इस तरह से हमारा दो क्रमिक सरियों के बीच के भाग का क्षेत्रफल, यानी कि इनके बीच के भाग का क्षेत्रफल कोई भी आप ले सकते हैं because सारे ही बराबर हैं, आठ हिस्से हैं। क्षेत्रफल आ गया दो सौ बाईस पचहत्तर अपॉन अट्ठाईस। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में हमें दिया गया है एक गाड़ी के एक दूसरे पर ना होने वाले दो वाइपर, दर एक, हर एक वाइपर का 145 डिग्री का कोण है। तो यहाँ पर थीटा आ गया हमारा वन वन फाइव डिग्री। सफाई करते हुए 25 सेंटीमीटर लंबाई, तो 25 सेंटीमीटर लंबाई का मतलब है ये हमारी त्रिज्या, यानी कि आर बराबर हो गई 25, ओके, 25 हो गई। तो थीटा हो गया यहाँ पर 115 और आर हो गई हमारी 25। अब क्वेश्चन में कह रहे हैं कि हर बार वाइपर से साफ होने वाले विस्तार का कुल क्षेत्रफल फाइंड करें। तो आपने कभी देखा होगा जब गाड़ी पे वाइपर करते हैं तो वो एक बार में दो बारी घूमता है, है ना, दो बारी घूमता है, तो इसलिए हमारे यहाँ पर होंगे दो लघु वृत्तांश, ठीक है, दो लघु वृत्तांश का क्षेत्रफल। हमें दो इसलिए लेने पड़ रहे हैं क्योंकि जब हम गाड़ी में देखते हैं, जब वाइपर होता है शीशे पर, तो वो एक बार में दो बारी घूमता है, है ना, इसलिए यहाँ पे हम दो लघु वृत्तांश का क्षेत्रफल लेंगे। तो दो गुणा लघु वृत्तांश का क्षेत्रफल होता है थीटा बटे तीन सौ साठ इंटू पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पे हम इसको सॉल्व करेंगे। थीटा है हमारा 115 का, पहले दो आ जाएगा ये वाला, उसके बाद थीटा है हमारा 115 अपॉन तीन सौ साठ इंटू पाई हो जाएगा बाईस बटे सात और आर है यहाँ पर हमारी पच्चीस, ओके। तो ये हो जाएगा पच्चीस गुणा पच्चीस। अब इसे हम सॉल्व करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे काट लेते हैं, ये कट जाएगा पाँच से, दो यहाँ लिख लेते हैं, पाँच दूनी दस और पाँच तिया पंद्रह, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच दूनी दस, बाईस बटे सात, पच्चीस को पच्चीस से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा छः सौ पच्चीस, ओके। फिर से यहाँ पर हम इसे काट देंगे, देखिए ये दो से कट जाएगा यहाँ, दो एक कम दो, और यहाँ पे हो जाएगा दो तिया छः, दो छः बारह, यानी कि ये हो गया तेईस बटे छत्तीस गुणा बाईस बटे सात गुणा छः सौ पच्चीस, ओके। अगेन देखो यहाँ पे फिर से कट सकता है, ये भी दो से कटेगा, ये भी दो से, दो एक कम दो एक कम, और ये दो एक कम दो अट्ठे सोलह, तो यहाँ पर आ जाएगा तेईस बटे अट्ठारह गुणा ग्यारह बटे सात गुणा छः सौ पच्चीस, ठीक है। अब यहाँ पे हम करेंगे गुणा, कैसे करेंगे गुणा, तेईस को करेंगे ग्यारह से गुणा और फिर जो आंसर आएगा उसे गुणा करेंगे छः सौ पच्चीस से, तो यहाँ पे हमारा आंसर आएगा पंद्रह इक्यासी पच्चीस, और अट्ठारह को करेंगे सात से गुणा तो ये हो जाएगा एक सौ छब्बीस, अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, ठीक है। कैसे करेंगे गुणा, तेईस को करेंगे ग्यारह से गुणा, फिर जो आंसर आएगा उसको करेंगे छः सौ पच्चीस से गुणा, तो हमारा आंसर आएगा पंद्रह इक्यासी पच्चीस, ठीक है। एक बार फिर से काटा हुआ देख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हमने पाँच से काटा तो यहाँ पे आया तेईस बटे बहत्तर, फिर ये दोनों हमने दो से काटे तो यहाँ पे हो गया तेईस बटे छत्तीस, फिर ये दोनों हमने दो से काटे, ठीक है, तो यहाँ पे आ गया तेईस बटे अठारह, ये आ गया ग्यारह बटे सात, और यहाँ पच्चीस गुणा पच्चीस हो गया छः सौ पच्चीस, ठीक है। अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, तेईस को करेंगे ग्यारह से गुणा, जो आंसर आएगा उसको करेंगे छः सौ पच्चीस से गुणा, तो आंसर आएगा पंद्रह इक्यासी पच्चीस। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह। इसमें बोला गया है पानी के नीचे विषय जहाज को चेतावनी देने के लिए एक दीवाडंडी 16.5 किलोमीटर अंतर तक, ठीक है। तो 16.5 जो मीटर अंतर है, किलोमीटर सॉरी, ये हमारी हो जाएगी। यहाँ पे देखो ये दिया हुआ है, हमें फिगर दिया हुआ है, ये हमारी हो गई आर और ये हो गया 80 डिग्री हमारा थीटा, ठीक है। तो आर को हम यहाँ लिखेंगे 16.5 और थीटा हमारा हो जाएगा 80 डिग्री, ठीक है। अब क्वेश्चन में क्या पूछा है, लाल रंग का प्रकाश निकालती है, समुद्र के जितने क्षेत्रफल जहाज को चेतावनी उसने दी है वो एरिया हमें यहाँ पे फाइंड करना है और पाई हमें तीन पॉइंट चौदह लेना है। तो इसमें सिंपली साफ-साफ नज़र आ रहा है, हमें लघु वृत्तांश का क्षेत्रफल लगा के सम को करना है सॉल्व। तो ओ ए पी बी एक लघु वृत्तांश है, बहुत सिंपल सम है, बिल्कुल फार्मूला लगा के इसे हमें सॉल्व कर देना है, ठीक है। तो हम यहाँ लिखेंगे लघु वृत्तांश O A P B, O A P B का क्षेत्रफल क्या होता है? थीटा बटे तीन सौ साठ इंटू पाई आर स्क्वायर. तो थीटा हमारा कितने का है यहाँ पे? अस्सी का। तीन सौ साठ इंटू पाई हमें लेना है यहाँ पर तीन पॉइंट चौदह और जो त्रिज्या है हमारी वो है सोलह पॉइंट पाँच गुणा सोलह पॉइंट पाँच। ओके, अब यहाँ पे हम काटेंगे। ये देखिए ये यहाँ पर कट जाएगा सबसे पहले, ये सॉरी तीन सौ साठ है, ज़ीरो से ज़ीरो कट गया। अब ये कटेगा दो से, तो दो चौक आठ और दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह, यहाँ पर आ जाएगा चार बट्टे अट्ठारह गुणा तीन पॉइंट चौदह, सोलह पॉइंट पाँच को सोलह पॉइंट पाँच से गुणा करेंगे तो आंसर आएगा दो सौ बहत्तर पॉइंट पच्चीस। यहाँ फिर से कट जाएगा दो दूनी चार, दो निम अट्ठारह, तो यहाँ पर आ जाएगा दो बट्टे नौ गुणा तीन पॉइंट चौदह गुणा दो सौ बहत्तर पॉइंट पच्चीस। ओके, अब यहाँ पे हमें तीन पॉइंट चौदह को दो से कर देना है गुणा, तो आंसर आएगा छः पॉइंट अट्ठाईस बटे नौ गुणा दो सौ बहत्तर पॉइंट पच्चीस। अब लास्ट स्टेप है, दो सौ बहत्तर पॉइंट पच्चीस को हम गुणा करेंगे छः पॉइंट अट्ठाईस से, ठीक है। दो सौ बहत्तर पॉइंट पॉइंट पच्चीस को गुणा करेंगे छः पॉइंट अट्ठाईस से, तो हमारा आंसर आएगा one seven zero nine point seventy three, लेकिन अपॉन में अभी नाइन है। अब सत्रह जीरो नौ पॉइंट सेवेंटी थ्री को हम नौ से करेंगे भाग, तो हमारा आंसर आएगा one eight nine point ninety seven kilometre square. यानी कि जो हमसे क्वेश्चन में पूछा गया था समुद्र के विस्तार के जहाज़ को वो कितने किलोमीटर जहाज़ को चेतावनी दे सकते हैं, one eight nine point ninety seven को। बिल्कुल इजी सम था, इसमें सिर्फ और सिर्फ हमने फार्मूला लगाया, यहाँ पे काट दिया। बिल्कुल लघु वृत्तांश का फार्मूला लगाना है हमें यहाँ पर। ज़ीरो से ज़ीरो कट, दो से काटा चार बटे अठारह आ गया, फिर दो से काटा दो बटे नौ, ए सोलह पॉइंट पाँच को सोलह पॉइंट पाँच से गुणा कर देंगे तो दो सौ बहत्तर पॉइंट पच्चीस हो जाएगा।
उसके बाद फिर से यहाँ पे दो से काटा तो दो बटे नौ, तीन पॉइंट चौदह को दो से गुणा किया छः पॉइंट अट्ठाईस, दो सौ बहत्तर पॉइंट पच्चीस को छः पॉइंट अट्ठाईस से गुणा किया तो सत्रह जीरो नौ पॉइंट तिहत्तर। अब इस संख्या को नौ से कर देंगे भाग तो आंसर आएगा one eight nine point ninety seven. इसका मतलब चेतावनी जितने क्षेत्र को दी गई वो था हमारा one eight nine point nine seven kilometre square. Okay, तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।